सुप्रभाद बच्चो आज की हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक नई कहानी लेके आई हूँ कहानी नीतू की एक दिन नीतू ने अपनी मा से नानी के घर जाने के लिए पूछा मा ने कहा ठीक है पहले तुम नहा धोकर तयार हो जाओ नीतू ने नल से पानी निकाल कर नहाया और नहा कर उसने नै नै वस्तर पहने जोकी नीले रंके थे नीतू नानी के आँ जाने के लिए निकली तो उसने देखा नब नीले रंका था और नीतू की नानी का घर नदी के उस पार था नदी पार करने के लिए नीतू नाओ पर बैठी और जब नीतू नानी के घर पहुची तो नीतू ने नानी को नमस्कार किया और नानी ने नीतू को नार्यल पानी पिलाया उसके बाद नानी ने नीतु को उसकी मा के लिए नत दी फिर नीतु और उसकी नानी दोनों बागीचे में गए जहां नीतु ने नीबू और नाशपाती का पेड देखा थोड़ी ही दूर पर नीतु ने देखा कि एक मोर नाच रहा था नीतु ये देखकर बहत ही प्रसन्न हुई तो देखा बच्चो आज हमने व्यंजन न की कहानी सुनी आईए इस कहानी में न से शुरू होने वाले शब्दों का एक बाद पुना अभ्यास करते हैं न से नमसकार न से नल न से नानी न से नत न से नीतु न से नीला न से नब न से नारियल पानी न से नीबू न से नाशपाती न से नयन न से नाओ न से नदी धन्यवाद